तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से। मैं हूं आपका दोस्त राजवीर राजपूत। आज की वीडियो उन भाइयों के लिए है जो डायबिटीज़ के पेशेंट तो हैं और अपनी डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, लेकिन दौड़ते नहीं हैं, बार बार कहने पर भी फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करते। तो सीधी सी बात है, अगर वो फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करते तो उनका खाना भी अलग होगा। वो खाना वो वो नहीं खा सकते जो फिजिकल एक्सरसाइज करने वाले खाते हैं। तो चलिए आज उन्हीं के लिए वीडियो बना रहा हूं जो ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करते, घर रहते हैं और फिर चाहते हैं कि उनकी शुगर पलट जाए। तो कौन सा खाना वो खा सकते हैं? तो वो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स का खाना खा सकते हैं। अब ये ग्लाइसेमिक इंडेक्स आप बहुत सुनते हैं, अभी मैं थोड़ा इसको समझा देता हूं कि ये होता क्या है। बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको ग्लाइसेमिक इंडेक्स के बारे में नहीं पता होगा। देखिए दोस्तों, जितनी भी चीज़ें हैं जो हम खाते हैं, हर चीज़ के अंदर तत्व होते हैं जिसमें minerals, proteins, vitamins, fat, carbohydrate, ये सब होता है। किसी भी वस्तु में ये सारी चीज़ें मिलाकर उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। अब एक शब्द आप और सुनते होंगे, glycaemic index plus glycaemic load. अब ये ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड क्या होता है? तो दोस्तों देखिए, जैसे हम लेते हैं कार्बोहइड्रेट की बात, यानी कार्बोहइड्रेट एक ऐसी चीज़ है जो हमारे शरीर में जाके शुगर लेवल बढ़ाता है। ये कार्बोहइड्रेट ही शुगर होता है। ए, किसी वस्तु में कितना फैट है, कितना प्रोटीन है, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। फैट और जो प्रोटीन है वो हमारी शुगर से उसका कोई लेना देना नहीं है। जो कार्बोहइड्रेट है ना, इससे हमारी शुगर का लेना देना है। ये कहिए कि यही हमारी शुगर है। तो अब जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड की मैं बात कर रहा हूँ वो है, जैसे मान लो कोई एक चीज़ है, जैसे गेहूँ है। अब गेहूँ का मान लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स सत्तर है, ठीक है, और ग्लाइसेमिक लोड उसका फिफ्टी है। अब ये सत्तर और फिफ्टी क्या है? तो देखिए दोस्तों, किसी भी चीज़ के अंदर दो तरह के कार्बोहइड्रेट होते हैं, एक अनडाइजेस्टिक और एक डाइजेस्टिक। यानी एक वो कार्बोहइड्रेट जो पच जाता है और हमारे खून में जाके शुगर बढ़ाता है, और एक वो अनडाइजेस्टिक कार्बोहइड्रेट जो हमें पचता नहीं है, ठीक है, डाइजेस्ट नहीं होता है, वो सीधा यूरिन के द्वारा बाहर निकल जाता है। तो उस कार्बोहइड्रेट को बोलते हैं फाइबर, यानी कि गेहूं का छिलका। वो फाइबर हमारा अनडाइजेस्टिक कार्बोहइड्रेट है। अब ये ग्लाइसेमिक इंडेक्स तो दोनों का मिला के हो गया सत्तर। अब सत्तर में जो फिफ्टी है वो तो है डाइजेस्टिक, ट्वेंटी है, ट्वेंटी वो है अनडाइजेस्टिक, यानी वो निकल जाएगा। अब ट्वेंटी निकल गया, उससे तो शुगर का लेना देना नहीं है, बचा फिफ्टी, वो डाइजेस्ट हो रहा है, वो हमारे खून में जा रहा है, तो उसका शुगर का लेना देना है। तो ग्लाइसेमिक लोड उसका हो गया फिफ्टी, यानी गेहूं का फिफ्टी। तो ये एक तरह का मोटा मोटा एक रेशो है जो मैंने आपको बताया है। तो ये होता है ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड। अब जो लोग दौड़ते नहीं है ना, उनको चाहिए कि बिल्कुल कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स लोड की वो चीज़ें खाएं। 40 से भी कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स लोड जो चीज़ वो खा रहे हैं उसका होना चाहिए, ठीक है। अगर वो 2, 3, 4, 5 ग्राम या 20 ग्राम, 15 ग्राम पर 100 ग्राम वस्तु के ग्लाइसेमिक इंडेक्स की चीज़ खा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, उनका शुगर नहीं बढ़ेगा और शुगर रिवर्स हो जाएगा। अब ये ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड में हम नहीं जाएंगे। अब सीधी सी बात करते हैं क्या खाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं चीज़ें गिनाऊं उससे पहले बता देता हूं कि आप जो थाली सजाते हैं ना, खाने की थाली, वो पूरी सजी हुई, हुई होनी चाहिए, यानी उसके अंदर प्रोटीन भी होना चाहिए, उसमें फैट भी होना चाहिए, उसमें विटामिन्स भी होना चाहिए और उसमें कार्बोहइड्रेट भी होना चाहिए। अब जब ये तीनों चारों चीज़ें मिलके आपके खाने में जाती है ना, यानी आपके खाने में फैट भी जाएगा, प्रोटीन भी जाएगा और कार्बोहइड्रेट, कार्बोहइड्रेट भी जाएगा, तो ये तीनों चीज़ मिलके खून के अंदर जो शुगर का जो इंटेक होता है उसको कम कर देती है। आप निखालस कार्बोहइड्रेट खाएंगे, प्रोटीन नहीं लेंगे या फैट नहीं लेंगे, तो फिर शुगर का जो इंटेक है, शुगर तेज़ी से बढ़ेगा। इसीलिए मैं बोलता हूँ अगर आप रोटी खा रहे हैं तो उसको चुपड़ के खाइए घी से, ताकि उस पर फैट लग जाए और वो फैट साथ जाए। या फिर फाइबर के साथ चीज़ें खाइए, यानी कि सलाद के साथ चीज़ें खाइए, ताकि उसका कार्बोहइड्रेट का इंटेक है वो कम हो जाए, ताकि शुगर लेवल कम बढ़े, धीरे बढ़े। तो हर बार यही बोलता हूँ कि जब थाली लगाते हो ना तो उसको सजा लो भाई, उसके अंदर दाल रख लो, सब्जी रख लो, ठीक है, बाकी सलाद से भर लो उसको, सलाद रख लो, जितनी सलाद खाएंगे उतना ही फाइबर ज़्यादा शरीर में जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं भाई, क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। बात आती है यहाँ, तो ये लिस्ट है मेरी पूरी मेरे पास। तो जो लोग वर्कआउट नहीं करते, ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करते, उनको सीधा सा सारी तो उसको हरी सब्जी खानी चाहिए, पत्तेदार सब्जी, जिसमें सरसों का साग है, बथुआ है, हरा प्याज है, मेथी है, पालक है, मूली है, मूली के पत्ते हैं, चने का साग है, करेला है, सेंगरी है, मशरूम है, टमाटर है, खीरा है, ये सारी चीज़ें जो है ये खानी चाहिए। इनका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है ना, वो दो से भी, दो ग्राम से भी कम होता है पर 100 ग्राम में। तो बोल ये समझ लो कि इसके अंदर कार्बोहइड्रेट होता ही नहीं है, नाम मात्र का होता है। इसके अलावा खीरा, ककड़ी, पत्ता गोभी, बंद गोभी, फूल गोभी, बैंगन, तुरई, कच्चा पेठा, सेंजन, आंवला, कटहल, गाजर, प्याज, चुकंदर, सेम, ककड़ी, ठीक है, ये भी बहुत खाना चाहिए। और भिंडी, ये सारी सब्जियां उसको खानी चाहिए। सेम और कमल डंडी, ये सब्जियों में वो खा सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें सेकंड दाल, दालों में सारी दाल वो खा सकता है, जिसके अंदर अरहर की, मसूर की, मूंग की, चने की, राजमा, ये सारी दालें खा सकता है। दाल में लगभग फिफ्टी के आसपास या फिफ्टी से कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। लेकिन दालों में अगर वो मिक्स करके खाएगा तो उसका ग्लाइसेमिक जो लोड है वो बिल्कुल कम हो जाएगा। दाल में प्रोटीन भरपूर होता है, फाइबर भरपूर होता है। इसके अलावा अगर वो फल खाने चाहते हैं तो फलों में क्या-क्या रख सकते हैं? फल के अंदर आप रख सकते हो स्ट्रॉबेरी है, रसभरी है, ग्लोबेरी है, सहतूत है, कच्चा नारियल है, ये फल आप खा सकते हो, नारियल का पानी भी पी सकते हो। इसके अलावा आप पेट भरने के लिए जब थाली लगाते हैं, थाली सजाते हैं तो क्या-क्या रख सकते हैं? जी हाँ, आप अपने खाने के अंदर सबसे ज़्यादा सलाद रखिए, सलाद की क्वांटिटी आप सबसे ज़्यादा रखिए। सलाद, हरी पत्तेदार सब्जी, पनीर खा सकते हैं आप, दूध की मलाई खा सकते हैं, घी खा सकते हैं, मक्खन खा सकते हैं। अगर आप नॉनवेज लेने वाले हैं तो अंडे खा सकते हैं। अंडों में बिल्कुल भी कार्बोहइड्रेट नहीं होता अगर उसका पीला पार्ट आप हटा दें। सफ़ेद पार्ट में प्योर प्रोटीन होता है। लेकिन मैं आपको यही सलाह दूंगा कि उसके पीले पार्ट के साथ आप उसे खाइए, क्योंकि उसमें बहुत कम नाम मात्र का कार्बोहइड्रेट होता है और बाकी उसमें मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो पीले पार्ट के साथ आप अंडे खा सकते हैं। इसके अलावा आप मटन खा सकते हैं, चिकन खा सकते हैं, मच्छी खा सकते हैं। इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और आपको फैट मिलेगा, कार्बोहइड्रेट नाम मात्र का होता है। तो नॉनवेज अगर आप खाते हैं तो ये आप खा सकते हैं। इसके अलावा आप बीज, ठीक है, ड्राई फ्रूट्स भी आप ले सकते हैं, जिसमें काजू, बादाम, पिस्ता, मूंगफली, अखरोट, ये सब खा सकते हैं। तेलों में, तेलों में रिफाइंड ऑयल छोड़कर, जिसके साथ रिफाइंड नाम जुड़ गया, कोई भी तेल हो एक्स वाई जेड जिसमें रिफाइंड जुड़ गया, उसको छोड़ के आप सारा, जैसे कच्ची घानी सरसों तेल ले सकते हैं, मूंगफली का तेल ले सकते हैं, तिल्ली का तेल ले सकते हैं। अब बात करें अनाज की और उन लोगों की जो दौड़ते नहीं हैं लेकिन अपना शुगर रिवर्स करना चाहते हैं, तो भाई अगर आप दौड़ते नहीं हो ना तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि रोटियां कम कर दें। हर वीडियो में मैं बोलता हूं कि खा लो, कोई दिक्कत नहीं है, मिस्सी आटे की खाओ, लेकिन वो उन लोगों के लिए जो फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, वर्कआउट करते हैं। वर्कआउट जो करते हैं वो जो मैंने ये खाना बताया इससे बहुत कुछ और भी खा सकते हैं, जिसमें मैं गुड़ का नाम भी लेता हूँ, शक्कर का नाम भी लेता हूँ, आलू का नाम भी लेता हूँ। वो उन लोगों के लिए जो वर्कआउट करते हैं। ये जो डाइट मैं बता रहा हूँ ये उन लोगों के लिए जो वर्कआउट नहीं करते, घर पे रहते हैं। अनाजें बंद कर दीजिए, अनाज कम कर दीजिए, जिसमें गेहूं कट, चना कट, वो ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियों पर रुकें, ज़्यादा से ज़्यादा सलाद पर रहें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन वाली चीज़ें भी खा सकते हैं, अंडे खा सकते हैं, मांस मच्छी, चिकन, मटन, फिश ये ले सकते हैं जो दौड़ते नहीं हैं वो। और भाई आप अगर वर्कआउट स्टार्ट कर दो तो आप बहुत कुछ खा सकते हो।
लेकिन अगर वर्कआउट आप नहीं करेंगे तो सिर्फ जो मैंने बताया है ना, ये वाला खाना ही आप खाना, ताकि आपकी शुगर आगे ना बढ़े, ज़्यादा ना बढ़े। और अगर हो सके तो उसे रिवर्स कर लें आप, थोड़ा और कटौती कर दें और लो कार्ब्स पे आ जाएं और दालें वगैरह थोड़ी सी कम करके सलाद और हरी सब्जियों पर ज़्यादा आप जा सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए, कमेंट करिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो इसे शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्त राजवीर को दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।